यहां पर it है और it को as a introductory subject की तरह यूज करना है तो देखो ऐसे समलो it जब as a introductory subject की तरह यूज होता है तब it का कोई sense नहीं निकलता है है ना it का कोई sense नहीं निकलता है clear है तो यहाँ पर it जो होता है ना यह होता है without sense रहता तो है लेकिन इसका कोई sense नहीं होता है अब यह क्या बात हुई जैसे देखो अगर मैं कह दूँँ 5 बजा है या 5 बजे है इसको English में बनाईए तो 5 बजे है इसको English में बोला जाता है it is five o'clock क्या बोलते है it is five o'clock तो अब यहाँ देखे it is five o'clock यहाँ it का क्या कोई sense निकल रहा है नहीं लेकिन it को as a subject use किया गया है और देखे it के ही according helping verb is लगाए क्योंकि it जो है वो singular subject की तरहे काम करता है लेकिन यहाँ it का कोई sense नहीं निकल रहा है इसका मलब it यहाँ पर subject है लेकिन introductory subject है समझे it introductory subject की तरहे कैसे काम करता है अब प्रस्न आता है ठीक है it introductory subject की तरहे तो काम करता है बिलकुल यह बात इसमें कोई doubt नहीं क्या it और किसी तरहे काम करता है हाँ बिलकुल काम करता है इट को as a pronoun भी use किया जाता है इट का use as a pronoun भी use होता है इट का use किया जाता है और जब इट को as a pronoun use किया जाता है तो उस situation में इट का sense यह निकलता है इट का sense क्या निकलता है? यह निकलता है, नहीं समझे यह जाता है अगर इट को as an introductory subject की तरह use किया गया तो it without sense होता है it का कोई sense नहीं निकलता है जैसे आपने देखा 5 बजे है it is 5 o'clock या आज मंगलवार है it is Tuesday today हाँ इसको short में अगर बोलना चाहो तो it is का contractive form it's होगा तो it's 5 o'clock है ना तो अभी समझ में आ है लेकिन जब it को as आप pronoun use किया जाता है तब it का sense क्या निकलता है यह से निकलता है अना it का sense क्या निकलता है यह से निकलता है और एक चीज और जनरली जो है it का huge एक आपको पता ही होगा normally non living things के लिए होता है और small animals या insects के लिए होता है मतलब it का huge यह के sense में कहा होता है तो generally वहाँ पर होता है non living things के लिए होता है non living things के लिए होता है और जो है small animals के लिए होता है small animals या animals के लिए अभी small बड़े भी animals हो सकते हैं animals and insects के लिए होता है it का यूज अब ये क्या बात हुई जैसे example देखे अगर example में मैं कहूँ जैसे देखो याह और याद रखना पहली बार पहली बार में याह के लिए it नहीं बलकि दिस आता है ये कमाल की चीज़ है समझने वाली चीज़ है देखो याह मैं कहाँ दूँ याह एक pen है याह एक pen है और याह नीली है याह एक pen है और ये क्या है नीली है तो देखे याह एक pen है तो पहली बार याह के लिए it नहीं लगाएंगे क्योंकि यहाँ संकेत किया जा रहा है कि याह एक pen है तो इसके लिए तो दिस डेट दिस दो जाता है तो यहाँ पर होगा दिस इज आ पैन यह हो गया याह एक pen है याह एक याह नीली है अब दोबारा दिस या डेट के लिए क्याएगा it आता है है ना तो अब यहां पर बोलेंगे it is blue यहां क्या है नेली है पर sir अगर ऐसा हो जाए बस एक ही वाठ यह हो यहां आदमी है तो देखो अभी यहां समझो यहां आदमी है अगर आप ऐसा बोलोगी तो कहूं न कहीं आदमी कि और आप संकेत कर रहे हो ना इस नहीं हो रहा है यह नहीं बिल्कुल नहीं इट होगा है यहां पर होगा दिस इज आ मैं लेकिन अगर दोबारा आजाए यह एक आदमी है यह मोटा है यह कैसा है मोटा है अब दोबारा दिस नहीं होगा और यह तो यहां पर क्या होगा इट एजे फैट फैटी दुसरा ऐसा हो सकते है सर्मुनला वे एक वड़ का पागू अप्राइब आप यह कुरसी है यह कुरसी दिसी जा चेयर आप एटी जा चेयर कर सकते हैं लेकिन ध्यान देना संकेत के लिए जब पास की ऑपजिट को संकेत करना हो तो वहाँ दिस आता है यह क संस में और जब दूर की ऑपजिट को पॉइंट करना हो तो वहाँ पर क्या आता है डैट आता है वहा के लिए एक बार जब इन सब का यूज हो जाया तो दोबारा इनके लिए कौन आता है इट आता है दोबारा इनके लिए क्या आता है इट आता है समझ में आया क्लेर है सम पूरी है, तो it is brown, समझें, तो दो बारा, अभी इस पर मत जाओ, अभी इतना समझ भी आया, तो this dead के बदले में, जब एक बार इनका यूज हो जाए, तो दो बारा, कौन आएगा, it आएगा, समझ भी आया, ये बिलकुल, क्योंकि यहां sense दे रहा है, तो it को एजा, pronoun यूज क अच्छा, ये समझे इतना, clear है, यहां के sense में होता है, अभी जैसे मैं कह दूँ, लोग कहते हैं, I like it, I like it, ऐसे सुने होगे, कि मुझे ये पसंद है, अम मैं इसे पसंद करता हूँ, तो देखो, it का sense यहां इसे से लिया जा रहा है, it को यहां पर एजा, pronoun यूज किया गया जैसे आदम कोई चीज कहता न, यार ये मिठाई है, ये रसगुला है, ये है, ये जलेबी है, जलेबी, I like it, I like it most, मैं इसे बहुत पसंद करता हूँ, तो जलेबी के लिए क्या आया, it आया, तो यहां पर एजा, pronoun नहीं यूज हुआ है, लेकिन यहां object की तरह यूज हुआ है, यहां पर क्या है, subject की तरह यूज हुआ है, है न, समझे, मैं इसे करता हूँ, हाँ, मैं इसे करता हूँ, I do it, तो अभी देखिए, I do it, इसे मतलब कोई कामी होगा, ये मतलब I like it, का मतलब हो जाएगा, I का मतलब मैं, like का मतलब पसंद, पसंद करना, इसे मैं इसे like एक action है, है न, like मिन्स क्या होता है, पसंद करना, तो I like it, मिन्स मैं इसे पसंद करता हूँ, clear है, ये आज़ा verb यूज हुआ है, अभी समझे में आया, तो यहां it object की तरह है, यहां पर it किस की तरह है, subject की तरह है, अभी तना clear है न, अब चलिए, इसके बाद में क्या आता ह है, एक जीजा समझना बहुत जरूरी है, आपके लिए, समझना क्या जरूरी है, आपने कहा जब it का use as an introductory subject यतरे होता है, जब it को as an introductory subject यूज किया जाता है, तो वहां पर क्या it का कोई sense निकलता है, तो it क्या होता है, nonsense होता है यानि कि it का कोई sense नहीं निकलता है it जो है senseless होता है अब कैसे पता चलेगा कि हम वहाँ पर it का use करें तो देखो जब it का use as an introductory subject होगा तो वहाँ पर क्या-क्या condition होगी वहाँ पर condition ही होगी days के name के लिए किसके लिए days name के लिए इसी तरह months name के लिए clear है months name के लिए और date name के लिए date clear है date name के लिए या जो है आपका कोई season हो winter summer इस तरह से season name के लिए clear है समझे में या कोई natural आपदा है clear है कोई क्या हो natural events हो natural disasters हो natural hazards हो तो natural hazards के लिए यहां पर इन सारी condition में it का use कहा होगा it सी कर सकते it का use as an introductory subject होगा अब ये तो थोड़ा जादा हो रहा है यहां पर समझे देखो हम बात करते हैं सबसे पहले it को it का use natural hazards या natural events के संस में natural events के लिए यानि की प्राकृति घटनाओं के लिए तो जैसे हम ऐसे कोई ऐसे लिख दूँ जैसे माल लिजे मैंने लिख दिया वर्सा होती है यहां नवर्सा होती है तो इसकी इंगलिस क्या होती है it rains it rains आपकर वर्सा हो रही है तो क्या हो जायेगा it is raining क्या हो रही थी it was raining क्या हो जाएगा it will be raining है ना इस तथरह से मतलब जैसे अभी present tense है present indifferent तो it rains present continuous हो जाता तो वर्सा होती है तो वर्षा हो रही है it is raining समझ में आया इतना समझ में आया अच्छा जैसे मैं कह दू हवा चल रही है हवा क्या है चल रही है तो इसको कैसे बोलोगे इसको अब ऐसे तो बोलोगे नहीं wind is going या coming या blowing है न clear है हवा चल रही है इसको बोलोगे it is blowing तो देखो blow means होता है हवा चलना या हवा का बहना clear है blow means क्या होता है हवा का बहना तो it is blowing मतलब क्या हो गया हवा चल रही है मैं कहते हूँ हवा चलती है तो आप क्या बोलोगे it blows present independence आ गया न आँ बताइए इसा वो सकता है जितना dress blues क्या dress blow dress नहीं ये गलत हो जाएगा ये dress blow ये क्या है ये तो हो जाएगा dress जो है जलती है नहीं blow मतलब होता है हवा का चलना जैसे अभी एक ऐसे अंध्हेरी रात थी या अंध्हेरी रात है तो अंधेरी रात थी अगर थी की बात करें तो it was a dark night और अंधेरी रात है तो क्या कर दो प्रजेंट में आ जो अंधेरी रात होगी it will be dark सिमला में बहुत सर्दी पड़ती है पता है सिमला में बहुत सर्दी पड़ती है तो क्या हो जाएगा it is very cold बहुत ज़्यादा cold रहता है बहुत ज़्यादा cold होता है इन सिमला है ना it is very cold in सिमला समझ में आया मैं कह दूँ गया में बहुत गर्मी पड़ती है तो it is very hot in गया है ना चांदनी रात थी इसको कैसे बोलोगे बताइए चांदनी रात थी पाष्ट की बात है तो it was a moonlit moonlit night मतलब चांदनी रात थी clear है मूशलाधार वर्सा हो रही है तो it is raining cats and dogs cats and dogs यह fragile verb है मतलब heavily clear है समझ में आया तो इस तरह से और कहां पर यह तो हो गया natural hazards के sense clear है किस के sense में हो गया natural hazards के sense में अब date की बात करें जैसे देखो यह हो गया ना यहाँ पर फिर देखे days की बात करें तो days seven days जैसे आज मंगलवार है है ना तो इसको कैसे बोलोगे आज मंगलवार है बताइए इसको बोलेंगे it is Tuesday today है ना it is Tuesday today means क्या होगे आज मंगलवार है clear है अब आप करो कल बुद्वार होगा तो it will be it will be better day tomorrow clear कल सो मुआ रधा ना तो it was Monday yesterday बीते हुए कल को yesterday आने वाले कल को क्या बोलेंगे तूड़े ना तूमारों बोलेंगे clear है ना अभी देखो मंच के नेम के साथ में जैसे मार्च का महीना है तो it is the month of मार्च डेट का नेम आप कोई ऐसे डेट बता सकते है ना कुछ भी 1970 का दिन था या हाँ समय था 1970 हाँ तो it was 1970 clear है इस तरह से सीजन के जैसे गर्मी का समय है तो it is winter season clear है it is winter season अब time के sense का मलब क्या हुआ अभी जैसे बताई गया था छे बजे है तो it is six o'clock साम के छे बजे है तो it is six p.m. साम में p.m. होता है ना साम को होगा तो evening ना हाँ evening आप बोल सकते है p.m. लगा दोगे तो cover होगे it is six p.m. या अभी समझ में है इतना clear है लेकिन अब एक होता अब it का special use है special use में क्या एक example से मैं बताता हूँ हाना एक example से बताता हूँ हाना जैसे क्या होता है कि यहाँ पर मैं example लिख रहा हूँ कौन था जिसने मेरी कुर्सी तोड़ी अब बताओ कौन था यानिक हम जोर दे रहें तो कौन था इसको हूँ आज तो कहेंगे ने तो यहाँ पर बोलेंगे it was who ये बोलेंगे रुको रुको it was who बोलेंगे या बोलेंगे क्या बोलेंगे पहले ये बताओ नीचे वाला होगा क्योंकि question word तो भाई पहले रहेगा तो who was it मतलब वो कौन था जिसने मेरी क्या तोड़ी जिसने मेरी कुर्सी तोड़ी तो dead broke my chair dead broke my chair जिसने मेरी चेयर तोड़ी आप dead के place पर who का भी यूज कर सकते हो clear बताएंगे who dead in some difference का है who broke my chair clear है समझ में आया हाँ इसी लिए तो यहाँ dead लगा clear है इसी लिए यहाँ dead लगा तो who was it dead broke my chair है ना एक चीज़ और याद रखना भी है यह जो it is है it is present में क्या रहेगा it is past में क्या रहेगा it was present में क्या रहेगा it is और past में क्या रहेगा it was future में तो bill भी रहेगा इनके बाद में ना हमेशा subjective case का use किया जाता है हमेशा किस case का use क्या जाएगा subjective case का use क्या जाएगा अब subjective case क्या होता है तो यहाँ दो case चलता है पता है कि नहीं एक होता है subjective case और एक होता है objective case जैसे subjective case ही और ही का objective case हिम subjective case सी सी का objective case हर it का it ही रहता है you का you ही रहता है आई का objective case मी होता है और बी का objective case क्या होता है अस होता है दे का objective case क्या होता है देम होता है क्लियर है ना इस तरह सलता है तो बताइए अगर मैं कह दूँ मैं हूँ जैसे दर्वाजा नोक किया आपके कौन? मैं हुँ तो दीखें मैं हूं इसकी इंगलिस क्या सही होगी it's me सही होगी या जो it is I सही होगी it's I सही होगी क्या सही होगी यह सही होगी यह गलत होगी क्यों? हमने क्या बता है it is य इट dormir वाज की बाद में क्या लगेगा? Subjective Case लगेगा. Subjective Case क्यों लगा इसका भी region समनो. देखो. कौन है? आपने का मैं हूँ. बात किसके बारे मैं आप कर रहे हैं? बात किसके बारे मैं कर रहे हैं? अपने बारे मैं कर रहे हैं? यहानिका आप subject है. इसलिए आई लगा, है न, clear है, तो यहाँ पर it is क्यों आया, क्योंकि it का use यहाँ पर हुआ है, as an introductory subject, हाँ it's में भी होता है, बिल्कुल, spoken में यही चलता है, लेकिन grammar कहता है, मुझे rule, नियम से बनाओ, क्योंकि नियम में तुम हमें नहीं, बनाओगे तो हम तुमको निप्ट क्या है, कुछ भी बोलो, बस अगले को समझ में आना चाहिए, तो देखो, spoken में तो यही होता है, it's me, लेकिन सही क्या है, it's I, clear है, याद रहेगा न, इतना, तो यह it का हो गया, especially use, अब जैसे कुछ और होते हैं, एक, जैसे, एक, यह पूरा, मतलब, fragile verb type use होता है, it is difficult, it is difficult, के संस, है न, मतलब, यह कठीन है, और difficult to के साथ में और की फश्ट होता है, जैसे, इस तरह से concept use होता है, जैसे, मैं कहा दूँ, पता है, French सीखना कठीन है, it is difficult to learn French, it is difficult to learn French, मैं कहा दूँ, धूप में दोड़ना बेकार है, it is useless, है न, अब जैसे, it is huge, इसका, यूज कहा करन कठीन है के संस में, बेकार है के संस में क्या कर देना, it is useless, इस तरह से concept बनता रहता है, clear है, it is useless to के साथ हो, अब की first one, बासी खाना खाना बेकार है, तो it is useless to eat the stale food, clear है न, इस तरह से huge, इसी तरह आप जैसे कहतो न, कहना सरल है, करना कठीन है, है न, तो कहना सरल है, तो it's easy it's easy to say, but difficult to do, देखिए बढ़िया है, it is easy, या it's easy to say, it's easy to say, means कहना सरल है, it's easy to say कहना सरल है, लेकिन करना मुश्किल है, but difficult to do, but difficult to do, देखिए यह ऐसा वर्ड है, लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते है, कि it's easy, it's easy to say, मतलब कहना तो आसान होता है, but लेकिन difficult to do, लेकिन करने में क्या लगता है वो, कठीन होता है, difficult, मुश्किल होता है, समझ में आया, इसी तरह आप ऐसे कर सकते हैं, कि यार पता है, उससे बात करना बेकार है, मूर्खतापन, it is foolishness, it is foolishness to talk to, इस तरह से आप बन करना, इस तरियों को जागरूप करना, सिच्छित करना जरूरी है, तो अब जरूरी है कि संस में क्या यूज करूँ, it is necessary, जरूरी है कि लिए necessary होता है, तो it is necessary to educate the woman, necessary नहीं होगा, necessity होगा, क्योंकि necessary और necessity दोनों में अंतर, यहां पर हमने क्या कहा, कि जागरूप करना पूरी है, इस के बाद आप यूज कर रहे हैं, एक तरह से adjective, तो it is necessary, necessary कर दो, it is necessary, और to educate the woman, आप necessary कहीं यूज कर दो, to educate the woman, clear है, अभी समझे में आया, अभी इतना clear है, it is necessary to educate the woman, इस तरह से इसका यूज किया जाता है, एक चीज़ और, जहां focus करना हो, जहां focus करना हो, वहां पर इसका यूज किया जाता है, जैसे हमें, यह कहना हो, जैसे एक लड़का है, मालनो यहां पर, और इसको हम देखते ही, एक दम मतलब, गुस्से में आगे, कि भाई, और गुस से जोर देने के लिए यहाँ वही लड़का है यहाँ वही लड़का है जिसने जिसने मेरी कलम चुराई है यहाँ वही लड़का है जिसने मेरी कलम चुराई है तो इसको इसमें कैसे बोलोगे अब यहां आप फोकस करो जोर दे रहो तो इट्स दा बॉय है ना अरे सॉर्ड फॉम कर दू या इट्स क्लियर है तो क्या हो जाएगा इट्स दा बॉय इट्स दा बॉय का मनलब यह वही लड़का है क्लियर जिसने मेरी कलम चुराई है क्लियर है समझ में इस तरह से जब जोर देना हो किसी चीज़ पर तो वहां पर आपको इसका यूज करना है क्लियर अभी समझ में आया तो इस तरह से इट का यह पूरा यूज होता है एंड क्लियर है